हेलो राम राम जी। आज मैं Bachi roti से नाश्ता बना रही हूँ। मैंने गैस पे तवा चढ़ा दिया और रोटी रख दी थी इसके ऊपर, और इस पे घी लगा दूँगी। पूरी रोटी पे अच्छी तरह घी लगाऊंगी ताकि सिकते टाइम इसमें करारापन आ जाए। तो पूरी रोटी पे घी लगा दिया है और अब इसको पलट दूंगी। इसके पलटने के बाद इसकी दूसरी साइड भी इसी तरह पूरी रोटी पर घी लगा दूंगी। और इस तरह घी लगा के सेकने से रोटी बहुत ही करारी बनती है और नाश्ते में भी बहुत ही टेस्ट आता है। और इस तरह मैंने दबा दबा के इसको सेक लिया था और इसमें करारापन आ जाए जब तक इसको सेकना है। और दबा दबा के सेकेंगे तो करारापन आ जाएगा। और इसी तरह मैं दूसरी रोटी भी सेक लूँगी। तो मेरा तरीका अच्छा लगे तो यूज करके देखना, बहुत टेस्टी लगेंगी रोटी। यूँ भी नहीं पता चलेगा ये बची हुई रोटी है। और इधर मैंने पतीली में अदरक डाल ली थी कूटकर और आधा कप पानी डाल दिया। अब इसमें मैं चाय पत्ती डालूंगी। पानी में उबाल आ गया है, आधा चम्मच चाय पत्ती डालूंगी क्योंकि चम्मच मेरी बहुत ही छोटी है तो आधा चम्मच ही काफ़ी रहेगी एक कप में। और एक चम्मच चीनी डाल दूंगी और इसमें उबाल आने के बाद दूध डाल दूंगी। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।